नमस्कार हुंकार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके साथ हूँ मैं रोबिका लियाकत पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जंग अब आप समझ लीजे पूरे चरम पर पहुंच चुकी है आज CM योगी जहां मेरट में हापुड में दौरे पर है वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव अपसे कुछ देर पहले अपने सहयोगी दल RLD के अध्यक्ष जयन चौधरी के साथ प्रेस कॉनफरेंस कर रहे थे राश्ट्रे लोगदल के अध्यक्ष जयन चौधरी के साथ ये साज़ा प्रेस कॉनफरेंस बस कुछी देर पहले खतम हुई है क्या कुछ कहा अखिलेश ने क्या कुछ कहा जयन चौधरी ने हम चाहते हैं एक बार आप वो सुन लीजिए लेकिन उससे पहले आप इन दो तस्वीरों को देख लीजिए ये दो तस्वीरे काफी है बताने के लिए कि अब पश्चिम में उत्तर प्रदेश के सीधी जंग और ये जंग अपने चरम पर पहुँच चुकी है राजनितिक जंग में कोई किसी को बख्षने वाला नहीं है और आखिर में जनता तै करेगी कि कौन सबसे कुशल साबत होता है हापुड में योगी अधितिनात को आप देख रहे हैं अखिलेश पर एक बार फिर से निशाना साधा उदर मुजफण अगर में अखिलेश और जैन चौदरी ने ये देखी अखिलेश के हाथों में वो अन्न की पोटली उन्होंने निकाली और ये कहा कि ये मैं साथ लेकर घूमता हूँ लाल टोपी और लाल पोटली जिसमें अन्न है 15 दिनों में गन्ना किसानों को उनका बकाया भुगतान पूरा करेंगे अगर हम सरकार में आ जाते हैं उदर योगी आए अधित्यनाग भी लगातार हमला बोलते रहें और कहा कि विकास अगर हुआ है तो इन 5 सालों में हुआ है लेकिन आप सुनिये साजा प्रेस कॉंफरेंस में क्या हुआ और हापुड में कैसे दम भरा योगी ने प्रेस ये दोनों किसानों की बेटे हैं किसानों के हक के लिए आखरी वक्त तक लड़ेंगे और इसलिए मैं जेब में एक पोटली लेके चलता हूँ लाल टोपी और लाल-पोटली यह nutzen अन्य दाता के पक्ष में हराने के लिए उन्हें भगाने के लिए अन्य संकल बले करके चलता हूँ मैं तो कहूंगा पतकार साती हो अगर आप में भी कोई लेना चाहे तो अन्य संकल बले सकता है पिशली सरकार में चीनी मिले नहीं चल पाती थी क्योंकि सद्धाधारी दलों के गुंडे आकर के चीनी मिलों से वसूली करते थे पिशले पांच साल में आपने देखा होगा गन्ना किसानों का एक लाग चपन हजार करूर पे से धिक का गन्ना मुले का वदो भुक्तान किया ही किया अब बारा से सोला दिन के अंदर गन्ना किसानों का करेंट सीजन का गन्ना मुले का भुक्तान भी हो रहा है गन्ना किसान, जाट मुसल्मान ये तमाम चीजे इस वक्त हावी है इस पर हुंकार भढ़ने के लिए प्रदीप सिंग सहाब वरिश पत्रकार हमारे साथ जुड़ चुके हैं अनिला सिंग प्रवक्ता है बीजेपी की हमारे साथ जुड़ चुकी है विजयराथी प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं महिश शर्मा बीजेपी किसान मोर्चा के प्रवक्ता हैं इस वक्त आपको दिखाई दे रहे हैं रोहित अगरवाल प्रवक्ता है, RLD, वो भी आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, शुरुवात मैं सबसे पहले प्रदीब जी आप से करना चाहूंगी, क्योंकि बड़ी पैनी नजर है आपकी इस वक्त उत्तर प्रद करना चुनाओ की वहां से हो रही है, उसका एक कारण है कि सबसे जादा चर्चा में है, चुनाओ प्रचार वहां जादा हो रहा है, टिकट बढ़ चुके हैं वहां, नॉमिलेशन हो चुका है वहां, दूसरी बात किसान आंधोलन का जो भी उत्तर प्रदेश पे असर था, उ इसलिए भी उसकी चर्चा है, गटबंधन जो अखलेश यादव जैन चंदरी का है, वो पच्छमी उत्तर प्रदेश तक ही सीमित है, इसलिए भी चर्चा है, तो कुल मिला के इसलिए जो है, ऐसा इसा में लग रहा है, और आप याद करें तो 2014-2017-2019 में भी ऐसा ही लगता थ कि पुरे उत्तर प्रदेश के चुनाओं पर पच्छमी उत्तर प्रदेश का चुनाओ भारी है, लेकिन देखे ऐसा है, गटबंधन तो हम देख रहे हैं, पिछले दो चुनाओं में अलग-अलग बने, 17 में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी का, 19 में समाजवादी पा की सरकार के काम से संतुष्ठ हैं, उसे वापस लाना चाहते हैं, सबसे बड़ा मेरी नदर में सवाज यह है, यह जो गणित हो रहा है कि इतने पर जाट उसके साथ, मुसलमान उसके साथ, पिछड़े उसके साथ, अगड़े उसके साथ, यह सब गणित गणवर हो जाता है, क चाणिए आप सही कहा रहे हैं लेकिन किसानों के मन में क्या है वह महत्वपूर्पून हो जाता है जब तक तीन काल कानून जो कह रहे थे खिसान वह वापस नहीं लिए थे तब तक यी लग रहा था कि बड़ी मुश्किल हो जाएगी लेकिन आप जब वो कानून वापस ले लिए हैं तो आप भी उसी डिबेट पे थे जब दो बड़े जाट किसान नेता हमारे साथ इस मंज पर थे हुंकार में जो यह कह रहे थे कि अब हम सेंटर में आ गए हैं अब हम उस दिन मन बनाएंगे जिस दिन ह में वोट करना है विजयराटी क्या इसी लिए सारी ताकत जो है यहां पर जोगती गई है यह टग वॉर की तरह है कि जिसके पास जाट गया उसके पास सीटे गई देगे रुडिका जी ऐसा है जाटों ने 2014 में 2017 में भर भर के वोट दिया था भरते जंता पाइटी को पूरा विश्वास जता है था इन पे बश्मी उत्रप्रदेश से ही काफी सीटे जीती थी लेकिन क्या मिला जाटों को जाटों को अपमान मिला तिरसकार मिला जाटों को खालिस्तानी आतंकवादी पाकिस्तानी टुकडे टुकडे गैंक की उपाधियों से नवाजा गया जाट जब अपना खुटा गाड़ता है तो आसानी से नहीं उखाडता और जब बाढ़ते जनता पालिटी के पक्षमे गाड़ा था 2017 में और 19 में 2014 में बहुत इंतजार किय का है रुबिका जी पूरे 6-7 साल उसके बाद जो मुझे भी पता चला जाट कम्यूनिटी से हुँ यह हम तो आतंकवादी दिखते हैं हम तो खालिस्तानी दिखते हैं हमारे उपर पानी की वह चारे कीले गाड़ी गई फूरे साल सर्दी करमी मैं किसानी खेती करता हूं किस इसके फायर बेर्ड नेता है संगीत सौम, मेरे पीछे सुगर इंडस्ट्रिया, दोराला सुगर इंडस्ट्रिया, धाई हजार करोर का बकाया तो अभी है, गन्ने का पेमेंट आपने किया, जो बकाया है उसकी आप बात नहीं करेंगे, आप ये तो बताइए, पिछले सीजन क अभी हमी पकाया है, मेरा खुद का करना जाता है, ये ग्राउंड की बात कर रहा हूं, दूसरी बात, रुबिका जी एक चीज़ बताईए, विजय जी रुके, पहले आपने ये जो दो मुद्धे उठाए हैं, उसका जवाब में दो लोगों से ले लेना चाहती हूं, महेश मेरी सब को रामरा, और ऐसा है कि समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता अगर ये कह रहे हैं, तो वो सिद्ध नहीं हो जाता, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, ये समाजवादी पार्टी के वर्कर हैं, सबोटर हैं, और ये समाजवादी पार्टी को ही वोट मैं जाट कम्यूनिटी की बात करती हुं तो जाट तो बहुत राष्ट वधिता को मानने वाली कौम है। घर में एक बच्चा जो है खेती कर रहा होता है दूसरा बच्चा सरहत पेवन दूख ताने वे अपने देश की रक्षा कर रहा होता है। ये वो कौम है जिसने हमेशा अपने राष्ट के शौरे की रक्षा करी है, अपने राष्ट की संस्कृती की रक्षा करी है, हमेशा अपने धर्म का पालन किया हुआ है. अजिए च्राइब के साथ निए ऐसे राश्ट्री जी ने ऐसे दल के साल हाथ मिला लिया है जिसके सदेव जाटों का बुरा किया हुआ हो इतिहास गवाँ है कि मुलाहिम से ग्यादव जी हो चैक्ट रोक टोक किसी नहीं टोका आपको आपने पूरी बात रखी अब अनिला जी को रखने दीजिए मेरे दो और महमानों को और उसके बाद मैं आपको काउंटर करने का पूरा मौका दोंगे ठीके राथी जी खतम कीजे जी रुविका जी मैं हमेशें ये कहती हूँ चिलाते वो हैं जिनके पास तथ्य नहीं होते हैं जिनके पास तथ्य होते हैं तो वो अपनी बारी में शांती से बोलते हैं और अगला अपनी बारी में बोलता है जो बेरे बीच में चिलाएंगे उनके पास केवल चिलाने के अ वाली ये वो कौम है तो यहां पर चाहे वो 2013 का तो सब जिक्र करते हैं मैं तो कहते ही 2013 से पहले का भी आप देख लीजिए इतिहास उठाकर कि किस प्रकार से जाट कम्यूनिटी का हश्र किया है जब जब समाजवादी पार्टी सत्ता में आई है जैन चौदरी जी इस वकट अ बेहत आदर्णिय नेता रहे हैं और भारत वर्ष में चुनिंदा जो सबसे टॉप के ऐसे लीडियोज रहे हैं जिनको सब प्यार प्रेम और आदर से याद करते हैं वो चौदरी चरण सिंग जी रहे हैं हाँ चौदरी अजी सिंग जी ने जरूर इसको एक कौम के राजनेत जो पलड़ जाओं क्या दिया है तो उनको लुबाने की इतनी कोशच क्यों हो रही है रुबिका जी रुबिका जी मैं जवाद रही है बिल्कुल लुबाने का प्रयास नहीं कर रही है प्रवेश वर्माजी ने जो कहा वो ठीक ही कहा कि आप गलत पार्टी में जा रहे हैं आप लोग बार बार याद दिलाने की कोशिश कर रहे हैं मुझफर नगर दंगो को और ये बात पुलिटिकल पंडित भी कहते रहे हैं कि इस इलाके में जाट जिसे वोट करता है मुसल्मान उसे नहीं करता है मुसल्मान जिसे वोट करता है जाट उसे नहीं करता है लेकिन क या इस बार ये लोग साथ आ जाएंगे और आएंगे तो उसके पीछे का फॉर्मुला कैसा होगा? रोहत अगरवाल, किस तरीके का फॉर्मुला होगा? कैसे लाएंगे? रुबिका जी देखिए, राष्ट्रे लोंगल ने भाईचारा जिन्दाबाद के नाम से समागम किये, जिसके अंदर हमने जाट भाईयों और जो मुस्लिफ भाईयी थे, उनके बीचों जो खाई एक बनी थी, जो भारती इंता पाटी जिस खाई को बार बार याद दिलाने की कोशिश करती है, और जिस दर्थ को बार बार कुरे देने की कोशिश कर रही है, उस खाई को भरने का हमने काम किया, आज हमारे जो भाई हैं पश्रिबुतर प्यदेश के जो किसान है, तो पूरी तरीके से समझ चुके हैं भारती इंता पाटी का क्या एजेंडा है, भारती जो मायवंदी ने नहीं किया, वो भुक्तान जो अखिलेश ने नहीं किया, उससे कई ज्यादा अमाउंट में भुक्तान जो है वो योगी की सरकार ने किया है। किसान जो ब्याज में बैंक से पैसा लेता है, उसको ब्याज भरना पड़ता है, और गन्ना किसान को आत्पत्या करनी पड़ रही है, पश्चिमुत्तब कदेश में इसकी वज़े से। दूसरी चीज, जब ये विपक्ष में हुआ करते थे, इन्हों ने वादा किया था, साले किसान का रेट करेंगे, और वहां पे इन्हों ने क्या कि 35 रुपे बढ़ाया, जिसमें से 25 रुपे तो खाली चुनाओं में हार देखते बढ़ाया, और पांच साल बाद, तो आप बताईए, आप किसान का रेट नहीं बढ़ाओगे, और आप उसमें वादा करोगे उसकी आप लोगों ने सबसे ज्यादा पैसा बढ़ाया, लेकिन भुकतान बहुत कम किया, क्या बेहतर है? की गंणा किसान का गंणा लोगे और उसका और ऑगया पैराया तो जादा पैदावार हुई ना देश की रिड की हटी करिशी के अदारुत है आप के रहे हैं जादा गंणा करीदा इसलिए जादा पैसा दिया तो भुक्तान हुआ ना इसका मतलब किसान ने नई खेप करने की लगाई जिसके अंदर जो परेक्टिवीटी भी करने की वह पढ़ी मेरी मैं बड़ी खराब है अगरबाल जी इसलिए मैं आप पहले डिसाइब कर लीजिए आप कहने ज्यादा गन्ना जो है पैदा हुआ और आप कहने ज्यादा गन्ना खरीदा ग सर्कल कंप्लीट दिन में नहीं हुई लेकिन वैसे हुई तो उसके ब्याज नहीं दिया ना आप यह कह रहे हैं ब्याज नहीं दिया लेकिन भुक्तान हुआ रेट भी नहीं दिया आप बताइए जब साले चार सुरुपए का गन्ना किसान की माहिश्वर्मा जी सच क्या है रोहित अगरवाल सीधा सीधा आरोप लगा रहे हैं कि कोर्ट के और के बावजूद सरकार ने काम नहीं किया और आप दोनों पार्टियां जो है गन्ना गन्न रुबिका जी बूल गया आप अगिलेव की को याद आते हैं राठी जी बस एक सकिन महेश्वर्मा महेश्वर्मा एक और एक और पैनलिस्ट ओपनिंग रिमार्क ले लूँ और उसके बाद अच्छा ठीके महेश्वर्मा हमारे साथ नहीं है राठी जी बात रखिए अपनी देखिए रुबिका जी ऐसा है कि अभी जाटो की मिटिंग की अमित्शा जी ने पहले इन्होंने जाटो को लाठ्शो से पीटा मैं तो किसानी खेती की कोई विरादरी नहीं होती सब लोग थे लेकिन उसमें में रोल जाटो कभी था इससे कोई नहीं निकार सकता चोदरी चरण सिंग के नाम पर जब भी पश्चिम में आते हैं उनका नाम लेते हैं लेकिन आज तक भारत देने की मांग हमने रखी उसको नहीं माना चोदरी साब के सुपूत्र चोदरी एजीत सिंग का बंगला खाली इन्होंने करवाया जबकि इनके कई सांसद और विदायक और स अंसद नहीं है हात्रस में लाटी चलाई चोदरी जैन सिंग के उपर अब इन्हें जाटों का वोट चीट की जाट वोट डालता नहीं जाट डलवाता भी है यह परसेप्शन है पस्चिम में और जाट बेट जिस जिसके साथ रही है वो सत्ता पे काविज हुआ है और आज अगर इनको लगा कि कुछ भारते जनता पार्टी से जुड़े लोगों को बुला करके बैकाईंगे तो ऐसा नहीं है पहले खुंटा इनके पक्ष में गाड़ा था आज वो गटबंदन के पक्ष में और इनका खुटा उखाड दिया जैटों ने इसलिए बार बार चाहे व वेस्ट में उनको आना पड़ता है लेकिन आज जो जनता है वो पश्चिम में पूरी गटबंदन के साथ है तीन सो यूनिट बिजली फ्री पुरानी पेंशन और जो रोजगार के काम गटबंदन ने वादे किया उनके साथ और राटी जी एक साथ पर डिबेट नहीं हो पा जी देखे रुबीका जी सबसे पहली बात हुई है कि समाजवाजी पाठी ने कभी भी चौजी चरण सिंग जी को भारत रतन देने की मांग कभी भी नहीं उठाए तो यहां पर राटी साथ में को गलत बोल रहे हैं इंके अदर से जाट बोल रहे हैं जाट होने के नाते बो नो HOL रहे हैं अप क्या दिक्कत क्या है? मैं आपके बीशन दिक्रोणा भी होनी है Mыми थूर मिलें और गोल कि विगता है! मैं चाहती हूँ आप काउंटर कीजिए और अपने समय पर कीजिए राटी जी टीक है रुबीक इसेकेंड में यह सवाल भी साथ ही पूछ लीजेगा इनके परवक्ता ने कहाता है चोद्रियों की चोद्राइब कतम सब्सक्राइब तरदी चोद्राइब करते हैं अब वह बेचैन होते हैं और उल्टी सीधी भाशा का प्रियोग करते हैं विजय जी बिल्कुल छोटे भाई की तरह हैं जाट भाई हैं मेरे पशिल उत्रप्रदेश से आते हैं विजय जी मैं कह रही हूं आप मेरी बात सुन लीजे मेरे दुश्मन नहीं हो दूसरे राज़्यतिक दल से जरूर हो पर भाई हो मेरे मेरे जाट भाई हो सुन लो मैं जानती हूं समाजवादी पार्टी ने कभी ये डिमांड नहीं उठाई थी पर उन्तु जाटों के मन में हमेशा है मेरे मन में भी है मैं भी चाहती हूं कि चाहती हूं कि चाहती हूं कि चाहती हूं को भारत रतन मेरे मैं आपकी आवाज में आवाज मिला के ये बात कह रही हूं पर समाध्रादी पार्टी ने कभी नहीं कहा, क्योंकि समाध्रादी पार्टी जाठो के विशे में कभी भी उसने भला नहीं सोचा है। कि मांग क्यों नहीं की राठी जी बताईए इन पांच सालों में आपको सारा का सारा जस्टिस चाहिए। अलग अलग सरकारों में मंत्री रहे हैं क्यों उस पुरुसकार की मांग तब नहीं हुई। कि तारीक में आप ये सवाल जब उठा रहे हैं तो अपने गिरेबान में जाग कर तो देखे ना प्रदीब जी बनेंगे उसी तिन भारत रतन मिलेगा चोधरी सापको यह लिग लिए आप कहां प्रदान मंत्री की लड़ाई में अभी कूद रहे हैं। गुलायम सिर्ण आदावजी देश के प्रक्षा मंत्री रहे हैं। प्रदीब जी वो यूपिय की सरकार का समर्थन करते रहे हैं। उस समय क्यों नहीं मांग की। क्यों नहीं ये काम करवा लिया। अगर वो चाहते थे कि चौदरी साहब को भारत रस्न मिले तो जब वो सरकार में थे नेशनल फ्रंट की देवगड़ा और गुजराल की सरकार में थे तो उस समय क्यों नहीं बिलवा दिया। एक बात तूसरी राटी साहब ने अभी एक बात करी। उन्होंने का जाट वोट डालता ही नहीं डलवाता दे। इनकी बात बिल्कुल सही है। यह होता था जब तक मायावती मुख्यमंत्री नहीं पढ़ी। पच्ची में उतर प्रदेश में जाटनों का वोट नहीं पढ़ी। जाट गाओं गेर लेते थे और वोट देने नहीं देते। मायावती मुख्यपंत्री बनी उसके बाद से जाटनों का वोट पढ़ने रहा तो जो दुगनी तातर थी जाटनों की वोट के साथ बहुत आरे आप लूग एक सकिंद विजयर आठी जी मुझे लगता है पहली बार हुंकार का हिस्सा बन रहे हैं और आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है मैं आप से तीन बार रिक्वेस्ट कर चुकी हूं और अगर आप आप किसी के बीच पे बोलेंगे तो मैं आवाज बंद कर दूंगी बहुत क्लियर है मैं लोगतांत्रिक डिबेट में यकी लड़े ये विक्टम का लिए विजय राटी जी तो अंग्रेजों के चापनुस अरे वरिष पत्रकार है प्रदीप जी जानते भी है आंको तो पिर किन बात कर रहा हूं तो बीजेपी के टाइम पर बीजेपी को बोलेगा ना आभी रूप चाहिए राटी जी और वीजेप जूँना पर कि डूप लिए राटी जी आप यहां बैट कर किसी को certi caset नहीं बातें गें बोलकुल नहीं बातेंगे ऑर प्रदीप जी जैसे वरिष पत्रकार के लिए यहां बैठ कर एक लवज नहीं सुनेंगी राती जी वेरी क्लियर आए और आप प्रदीप जी अपनी बात कंप्लीट करेंगे और उसके बाद आप अपनी बात रखिएगा वड़ना मैं आपके आवास बंद करूंगी और मैं कह रही हूं बंद करूंगी सही कह रही हूं रुख जाईए रुपिका जी वश्चा कुष्टर प्रदेश गन्ना उत्पातर की इलाका है वहां पर जो गन्ना किसान है उनकी तीन मुख्य मांगे हमेशा रहे एक उनके गन्ने का भुगतान हो और समय पर दूसरा गन्ने का समर्थन मुल्य बढ़े तीसरा बिजली के दा मैं यह नहीं कर रहा हूं 14 दिन में भुक्तान मिल जाता है जब यह जो बात उठा रहे हैं ब्याच की यह अखलेश यादव की सरकार थी तब इलहाबाद हाई कोड का फैसला लेकिन प्रदीव जी अच्छा लग रहा है कि इस बार वाकिए सिर्फ जिन्ना की नहीं और जो पलायन का जिक्र आज योगी अधितनात्य किया है अखलेश का पलायन वाला वार जो योगी का रहा है अखलेश पर तो समाजवादी पार्टी और आरलडी की तरफ से यानी समाजवादी पार्टी के अध्याक्ष अखलेश यादव और आरलडी के जहन चौप जी की माएन और आपने देखा नहीं हमारे बाबा मुखहनती गई सब्लाइन हुआ हक वो फहले ऐड़ीया से टिकेट मां रहे थे मतरा से टिकेट मां रहे थे फर्याग रास से टिके टिकेट मां रहे थे भारति जन्ता पक है ऐसा उनका पॉलिट glut पलाइन किया है कि हो अनिला जी आप लोग मुद्दा उठाते केराना के पलायन का अखिलेश ने कहा कि बाबा पलायन कर गए ने ने अखिलेश जी से पूछ लेना चाहिए करहल क्या आजमगर में हैं करहल कॉंस्टिवेंसी जहां से ये चुनाव लड़ेंगे क्या वो आजमगर में हैं दिखे इतना जूट बोलने वाला ये राजनीतिक दल है सुबसे पहले इनके जो अध्यक्ष जी हैं अकले जी उन् बिल्कुल चुनाव नहीं लड़ूगा फिर देखा कि भारती जन्ता पार्टी तो योगी अधितांजी को चुनाव लड़ाने के मूड में हैं तो फिर इनोंने का कि अच्छा ठीक है पार्टी डिसाइड करेगी जबकि सबको पता है आज जो पीछे पोस्टर भी लगा हु पार्टी डिसाइड करेगी अब जब हमारे योगी महराज का टिकेट डिकलेर हुआ तो फिर वो बोले कि अच्छा आजमगड जो है ना आजमगड के लोग जो है वो डिसाइड करेंगे कि मैं कहां से चुनाव लड़ूंगा तो आजमगड के लोगों ने बोला कि साब पहले राठी जी जवाब के लिए और उसके बाद जो है रोप लग रहा है ना विजे राठी जी तुकि ऐसा है ना बहुते जनका पारिटी के नेता मंत्री विदायक हमारे संपर्ख में है तो अनिला मेडम की भी फोन से बात हुई है बिल्कुल इनको पता एक एक चीज की क करती है इन्हें पता है यह हमारे संपर्ख में है किसी नहीं है इन्होंने बता है कि क्या चल रहा हो सकता है कुछ दिन बाद यह समाजवादी पाल्टी की तरफ से बैठी विले आपको एक बात दूसरी बात अब ही मैं बता दो देखिया अनिला जी कुछ भी आरोप लगाई सब स्विकार कर सकते लेकिन यह जूट वाला है ना यह जूट को जूटनी मत कह रहे हैं भाजपा मत बनो इसका मता सीधा है कि जूट मत बोलो कुछ भी लगाओ तो आपको पता है आपके कारे करता नीचे से ऊपर तक जूट जूट पूरे बीज़े जूट पर बेश्ट है कितने नोकरी देंगे आपके लोग संकल पत्र में था 2017 तो यह जूटी पार्टी के साथ काम करने वाले नेता और मंत्री कौन हुए राठी ची मेरे सवाल का जवाब दीजिए अगर बीजेपी जूटी पार्टी है एक नंबर ती और आप ये बोल रहे ह है कि बीजेपी का मतलब ही जूटी पार्टी होता है तो सुनिये ना सुनिये तो फिर इस पार्टी के साथ रहे जो नेता हैं वो कौन हुए मैं ये कह रहे हूं कि बीजेपी अगर मान लीजिए जूटी पार्टी है एक नंबर की तो उस पार्टी के साथ 5-5 साल जिनों ने रहे हैं वो लोग कौन हुए कि देखिए के वार बहकाया जाता है रुबिका जी चीजे समझ में आती है बाद में अभी मैं बता दू दूज़ार चोदा दूज़ार सत्राव मत कीजिए ना उसी जनता ने इनको तिया आप यह बताए मैं जो सवाल पूछ रही हूं उसका जवाब दीजी ना विजे खाई बढ़िया मलाई खाई आज अगर वो कई और चले जाते हैं वह जूटी पार्टी के साथ रहकर तो वह कौन कहलाते हैं जूटो के साथ उनी के अतियार से उनको मारा और मंत्री पत्पेल लास्ट में इनको अंगुठा दिखा के चले यह तो अच्छा हुआ नहीं तो उससे पहले उनके घर में CBI, IT, जेल में डाल दिया जाता उनको यह तो आप क्या हो गए वो सक्तिवादी हरिष्टन्द हो जी का नाम लेचिए ध्रमीड सैनी जी का नाम लेचिए आप आप स्वामी प्रशाद मौरे तो तो फिर उस लिहाज से तो एक मौर रही यहां इस पार्टी में भी है तो उनको अगर आप गाली दे रहे हैं तो पूरे समाज को गाली दे रहे हैं स्वातन से देव सिंग को आप कुछ भी गलत नहीं बोलेंगे क्योंकि उनको बोलेंगे तो पूरे के पूरे आप उनके समाज को बोल देंगे नहीं केशो पशाद मौर्या को स्टूल पर बठाया जाता है और हम यह कहते हैं पिछले समाज के रिक्ति का संबाद नहीं कर रहे हैं तो इस पर हमने क्या गलता है यह तो यह तो आपी के चैनल नहीं कि उनको शाया और महराजी खुद बड़ी सोफा पर बैखे और जो पकी लोग नहीं आप दोनों बैट कर उन लोग उनसे सवाल पूछने हैं कि नहीं सवाल को सब्सक्रा भाप यह पांसाल चला दिया ऑपने तो मौरिया जी से पूछ रहो है कि तो मौर्या जी से पूछ रहोंगे ना कि स्वाम मंत्राले समान रहे थे कितने लोगों को रोजगार दिया जाय वाय पर चर्चा कर लेते हैं? स्वामी प्रसाद मोरिया से कि नहीं? कि श्रम मंत्राले में क्या किया? कितना श्रम किया आपने मंत्री के तौर पर? अब भुबिका जी वो तो कह रहे हैं ना भार के इंता पाटी काम तो डिप्टी सीम तक नहीं कर पाए केशो परसाद मोरिया की जाज करवा ती पीडबलोडी मिनिस्टर ते योगी जी ने दोनों में बात्चीत नहीं थी पूरे साड़े चार साल समने देखा है ने पैट में जाथी योगी जी तरह गहीं कोई तो डाटी जी आपके पास काई that में और वे सभी ऐस्याग पढ़ा हुआ देखिए तो नाम। र्व पास में पास में कोई बैक पढ़ा हुआ है सीदय हाथ युल्थे हात की तरह यह ने हाज बैक पढ़ा है जिसमें यहां रखी हुई है यह मेरा पॉंपलिमेंट राथी जी आपके लिए लीजिये अब आपके लिए अब तो वह जाट का छोड़ा है और सारे कॉपलिमेंट का जवाब देना आता है उसको अगरवाल जी वह जाट के छोड़े हैं तो मैं राजिस्तान री छोरी हूं बता है कि तो हिंसा स्लै के जहाट के लिए विषो न crowd करके ऑस है और आप मैं और स्लैके अंट्राव जी को ईवाधार की पूरा हिंदूस्तान ऐस वाक यहींड़र यहींड़र हुआँ अगरवान जी है अगर्वाल जी, मुद्दा जो है वही तो मैं पूछ रही हूँ, मुद्दा क्या है? आज की तारीफ में मुद्दा क्या है? मुद्दा ये कि 700 गिसान शहीद हो गए और ये सोते रहे, मुद्दा ये है कि लखेंपुर में टेनी जी के बेटे किसानों को रॉंड के निकल गए और टेनी जी को ये अपने मंचों पे सुचुबित करते हैं मुद्दा ये है कि गन्ना किसान को 14 दिन में बुक्तार नहीं मिला और मुद्दा ये कि किसानों को बिजली का बिल तो मिला पर सारों में बिजली नहीं आई मुद्दा ये है कि ट्यूगेल पे बिल का बिल बढ़ाया गया और साले चार साल तक इन्हों ने बिजली का दो गुना रेक लिया आनिला जी रोहे तागरवाल ने एके करके मुद्दे गिना दिये हैं इनके जवाब कैसे देंगे और कहां कहां देंगे इनके पास ना है मेरे जवाब इनके पास ना है ये तो जाट की बती कल़ दल में तो जैन चोद्री जी तो सबसे पहले ये बता दें कि 2013 में जो जाट मारे गए और उसके बाद भी चित्ते जाट मारे गए उसका हिसाब किताब अध्य शादवी से लेकिन आप दोनों जो है आप दोनों के लिए कल ये कहा जा रहा था कि प्रवेश्वर्मा से लेकर बाकी तमाम बड़े लीडर्स जो है वो कह रहे हैं जैन चौधरी गलत रास्ते पर चले गए हैं और आप दोनों आज बैट कर अनिला जी के लिए कह रहे हैं कि ने ये गलत पार्टी के साथ है इनको आज आना चाहिए हम अनिला जी कह रहे हैं आप गलत पार्टी में दो वीडियो जाइंत चौधरी जी हात्रस की बेटी को न्याय दिलाने गए थे उस जाट के बेटे को पीटा जा रहा था लक्ठों से उसकी हत्या करने की साजिज भारतिय इंता पार्टी कर रही थी तब अधिला सिंग ने क्यो चोड़ा रो रहा था आसुओं से उसके खिलाब साजिश की जा रही थी तब अनिला सिंग ने क्योंने यावाज उठाई ओड़ाई और जब साथ अगरवाल जी मेरे पास वक्ती कमी है अनिला जी आखरी 20 सेकंड जल्दी से जवाब दीजे जी रोहित अगरवाल जी जाके अकले शादर जी से पूछ लें कि जब चोट लगी थी जैन चौदरी जी को तो आसु पूछने क्यों नहीं गए उनके घर यहाँ तो जिस सदकारी की वज़े से लाठी चार्ज वो उसको सस्पेंट कर दिया गया था दूसरी बात यह है और आदिल चौदरी यह कह रहे है कि जाटों में हम भोस बर देंगे तो यहाँ पर समादवादी पार्डी के और आरल्डी के प्रवक्ता बैटे है कि इंसे कुछ लिजे अगर पश्चिम में आपने अपना खूटा नहीं गाड़ा तो फिर आप समझ लीजिए कि लखनाओं के लिए आपका रस्ता कठिन हो जाएगा ABP News आपको रखे आगे